हेलो गाइस, रिसेंटली ही मैंने घर शिफ्ट किया है और सोचा आपको एक क्विक home living area tour दे दूँ। अगर आप चाहोगे तो बेडरूम टूर भी दे दूँगी। ये मेरा एक एंट्री पे ही एक सेंटर साइड टेबल है जिस पे मैंने कुछ बुक्स रखी हैं और बुद्धा का सेट रखा हुआ है। ये मेरा फाइव सीटर सोफ़ा है जो ऑफ वाइट कलर में है और मैंने इसको पंजाब करतारपुर से परचेज़ किया था। मेरा सेंटर टेबल भी वहीं से परचेज़ किया था मैंने साथ में। और ये बहुत ही अच्छा है, ऑफ वाइट शेड में मेरा सोफ़ा है। और ये जो कुशन कवर हैं ये मैंने अमेज़ोन से परचेज़ किए थे I think three to four years पहले। और ये जो कवर्स हैं सोफ़ा के ऊपर मैंने लगाए हुए हैं ये मैंने लोकल मार्केट से परचेज़ किए थे। और ये साइड टेबल मीशो से है, बुद्धा जी, स्टोन्स, फ्लावर्स, वास, ये सब मीशो से परचेज़ किए हुए हैं मैंने। और गाइस इसकी क्वालिटी बहुत ही अच्छी है और मैंने ये अपने वीडियो में दिखाया भी था। और सोफ़ा के साइड में ये बस इतना ही स्पेस है सोफ़ा के लिए। और ये सोफ़ा मेरा I think ten to twelve years old है। और ये जो सेंटर टेबल पे मैंने प्लेसमेट, वास और फ्लावर्स रखे हुए हैं ये भी मेरे मीशो से परचेज़ किए हुए हैं, जो कि बहुत ही ब्यूटीफुल है और एलिगेंट लुक दे रहे हैं घर को। ये देखिए ये कुछ इस तरह से दिखाई दे रहा है, क्योंकि कैमरा भी मैंने ही पकड़ा हुआ है तो थोड़ा सा हिल रहा है, सो don't mind. और ये इसका क्विक लुक वो रहा, आ, कुछ ऐसे दिख रहा है ये। और जैसे ही हम आगे बढ़ेंगे, ये देखिए अगर डाइनिंग एरिया से देखो तो ये डोर से ऐसा लुक है मेरे सिटिंग एरिया का, बहुत ही प्यारा लग रहा है ये मुझे। और आप कमेंट करके बता सकते हो मुझे कैसा लग रहा है ये। ये मेरे कर्टन पुराने ही हैं क्योंकि हमारे, मेरे हस्बैंड की जॉब ऐसी है जो हमें कुछ कुछ टाइम बाद शिफ्ट करना पड़ता है। और ये मैंने हैंगिंग प्लांट लगाए हैं कर्टन रॉड के साथ। और ये मेरे दो बेडरूम हैं। और ये मेरा फ्रिज है। फर्नीचर तो मेरा सारा पुराना ही है। ये मेरा डाइनिंग टेबल है और ये प्लांटर्स का सेट है मेटल का, जो मैंने मीशो से ही परचेज़ किया था। और प्लांट्स भी मीशो के परचेज़ किए हुए हैं। और जो ये मेरा डाइनिंग टेबल है ये मैंने होम से लिया हुआ था। और एंट्री के लेफ़्ट साइड में मैंने ये एक क्रॉकरी यूनिट रखा हुआ है जो कि twenty five to thirty years old है। और ये मेरे बेटे के फ़र्स्ट बर्थडे की फ़ोटो है। और ये जो क्रॉकरी यूनिट है ये मेरी मदर इन लॉ ने परचेज़ किया हुआ था। इसकी वुड की क्वालिटी बहुत ही अच्छी है और ये आर्टिफिशियल रबड़ प्लांट है जो देखने से कोई गैस नहीं कर पाता है कि आर्टिफिशियल है, इतना नेचुरल लुक देता है ना ये। गाइस ये मेरी तरफ से हाईली रिकमेंड है। इसका लिंक आपको अमेज़ोन में मिल जाएगा ये। और इसका प्राइस भी डाउन हो गया है। अगर अवेलेबल हुआ तो मैं लिंक ज़रूर दूँगी। और ये हैंगिंग फैमिली है, ये I think Flipkart या मीशो से ली थी, ये मुझे याद नहीं है।
और ये एक लाइव प्लांट है, ये रहा इसका ओवरऑल लुक। और ये बुद्धा जी, ये बुद्धा फाउंटेन जो है, ये मैंने फ़्लिपकार्ट से ख़रीदे थे और बहुत ही प्यारे हैं ये आ, मतलब इसकी लाइटिंग भी बहुत अच्छी है, रात को तो बहुत ही अच्छे लगते हैं। और आ, अगर ये अवेलेबल हुए तो मैं लिंक आपको ज़रूर दे दूँगी, आप मेरे प्रीवियस वीडियोस में भी इसको देख सकते हो। और जैसे ही इसके साइड में ये देखिए, ये ऐसा ओवरऑल लुक आ रहा है और इसके साइड में ये छोटी सी लॉबी है और ये मेरा थर्ड बेडरूम है जो बाहर एक बालकनी से अटैच है और साथ में वॉशरूम है ये। और अगर आप चाहोगे तो मैं बेडरूम टूर भी आपको ज़रूर दूँगी। और I hope आपको मेरे ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अभी सेटिंग प्रॉपर नहीं हुई है क्योंकि वॉल्स पे अभी कुछ नहीं लगा है, क्योंकि ये रेंटेड अपार्टमेंट है तो बहुत देख के लगानी पड़ती हैं चीज़ें। यानी भी मैं ट्राई करूँगी फिर भी मैं कुछ चीज़ें हैंग कर सकूँ। So thank you for watching, bye bye.